दोस्तों नमस्कार, मैं अमरेंद्र पटेल बात करते हैं उत्तर प्रदेश की राजनीति में। इस दांव से दो हज़ार चौबीस में बीजेपी को चित करेंगे Akhilesh Yadav, कर लिए पूरी तैयारी, पूरी प्लान मैं आपको बताना चाहूँगा। Akhilesh Yadav किस जो कि मुद्दे पर किस तरह से घेरते हुए नजर आएंगे दो हज़ार चौबीस को लेकर। लोकसभा चुनाव से तीसरे फ्रंट की सुगबुगाहट शुरू हो गई है। कांग्रेस के अलावा तमाम विपक्षी पार्टियों के नेताओं के बीच में मेल मुलाकात का सिलसिला देख रहे हैं आप, जारी है। Akhilesh Yadav के ताज़ा बयान को अगर देखा जाए तो दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव से पहले विपक्ष एक तीसरा फ्रंट तैयार करने में जुट गया है। Samajwadi party के मुखिया Akhilesh Yadav ने बुलंदशहर में कहा कि विपक्ष के तमाम नेता एक वैकल्पिक फ्रंट को तैयार करने के लिए काम कर रहे हैं। Akhilesh Yadav ने कहा कि शरद यादव काम कर रहे हैं, उनका हमेशा प्रयास रहा है एक विकल्प के विकल्प के, के रूप में पार्टियां मिलकर फ्रंट बनाए, गठबंधन करे। इस तरह के काम में तेलंगाना के मुख्यमंत्री भी लगे हुए हैं, ममता बनर्जी भी काम कर रही हैं और साथ में नीतीश कुमार भी इसी प्रयास में लगे हैं। Akhilesh Yadav का यह बयान आया। आपको बताते चले कि इस बयान के बाद माना यह जा रहा कि कांग्रेस के इतर एक नया फ्रंट खड़ा करना चाहते हैं और इसे लेकर काम भी कर रहे हैं, लेकिन थर्ड फ्रंट को लेकर कई सवाल भी मतलब जहन में घूम रहे हैं सबके राजनीतिक गलियारों में, जिसका जवाब नहीं मिल पा रहा है। ऐसे में थर्ड फ्रंट बनता नजर आया तो उसका नेता कौन सा होगा? क्या कांग्रेस के अलावा सभी विपक्ष एक मंच पर आ पाएंगे? क्या कांग्रेस अकेली रह जाएगी? कहीं ऐसा तो नहीं है कि चुनाव के ठीक पहले थर्ड फ्रंट के नेता कांग्रेस के साथ हाथ मिला लें और एक मजबूत विपक्ष तैयार हो जाए? ये तमाम सवाल है जिसका जवाब मिलना अभी बाकी है। लेकिन आगे की मैं आपको बात बताता हूं कि राहुल गांधी और कांग्रेस से हमेशा दूर दिखने वाले Akhilesh Yadav ने बुलंदशहर में राहुल गांधी की तारीफ भी कर दी। अब इस यही रणनीति को मैं आपको समझाना चाहता हूं। एक तरफ तारीफ भी कर दी। अखिलेश ने कहा कि कभी कभी राहुल गांधी सही बोल देते हैं। दरअसल उनका ये बयान राहुल गांधी द्वारा योगी आदित्यनाथ को ठग बताने वाले पे पूछा गया था मीडिया की तरफ से। Akhilesh Yadav ने कहा कि राहुल गांधी कभी कभी ठीक बात करते हैं, ठग की परिभाषा बहुत अच्छी है और ठग की परिभाषा वो उत्तर प्रदेश में हो रहा है। इस तरह का सपोर्ट भी कर दिया Akhilesh Yadav ने राहुल गांधी का। राहुल गांधी ने योगी आदित्यनाथ को लेकर कहा कि योगी जी को अगर हिंदू धर्म समझ आता तो वो जो कर जो करते हैं वो नहीं करते। अगर हिंदू धर्म सही से उनको नॉलेज होता तो वो अपने मठ का अपमान कर रहे हैं। सिर्फ भगवा पहन लेने से कोई धार्मिक नहीं बन जाता। और उन्होंने कहा कि योगी आदित्यनाथ कोई धार्मिक नेता नहीं है, बल्कि वह मामूली ठग है। बीजेपी यूपी में अधर्म फैलाने में लगी हुई है। तो दोस्तों इस सारे सवाल के बाद मेरा एक जो कि विश्लेषण इसमें ये है कि Akhilesh Yadav जिस तरह से जो कि नीतीश कुमार, ममता बनर्जी, के सी आर और शरद पवार को, शरद यादव को जिस तरह से बता रहे हैं कि थर्ड फ्रंट की तैयारी चल रही, मैं कई आप ये ये भी खबर, अंदरूनी खबर थोड़ा सा बता दूं। आ, साथ में Akhilesh Yadav बुलंदशहर बुलंदशहर में बयान देते हुए कहा कि कभी कभी जो कि राहुल गांधी सही बोल देते हैं। ये जो बयानात हैं, ये जो कयास हैं, इसके बीच में मैं एक खबर आपको बता दूं कि Akhilesh Yadav Uttar Pradesh की जो राजनीति है वो बिल्कुल अस्सी सीटों की राजनीति Akhilesh Yadav अलग फ्रंट से लड़ लड़ेंगे इस बार चुनाव। दूसरी चीज़ मैं बता दूं, कांग्रेस के साथ गठबंधन होगा, Akhilesh Yadav और कांग्रेस के साथ गठबंधन हंड्रेड परसेंट होगा। ये पूरी अंदरूनी खबर है, बस बात सीटों की चल रही है, दो चार पाँच दस सीट आगे पीछे की बात चल रही है, वो सेटलमेंट करने की दोनों तरफ से तैयारी चल रही है। कांग्रेस को मानना पड़ेगा, और भी सारा समीकरण है, धीरे धीरे परत दर परत खुलेगा, लेकिन Akhilesh Yadav कांग्रेस और सारा मैदान जो कि गठबंधन होगा और थर्ड फ्रंट नहीं मेन फ्रंट ही रहेगा, नीतीश कुमार का भी बयान से। और दूसरी चीज़ है कि इन सारे नेताओं में अगर Akhilesh Yadav को किसी से फ़ायदा हो रहा है तो Uttar Pradesh की राजनीति में नीतीश कुमार Samajwadi पार्टी के सिंबल से ही चुनाव लड़ेंगे। दो दो हज़ार चौबीस लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे नीतीश कुमार, और नीतीश कुमार को आगे बड़ा नेता के तौर पर और एक ओ बी सी चेहरा कुर्मी समाज से आते, तमाम ऐसी चीज़ें कयास जो सही होता हुआ नजर आएगा। जितनी वीडियो बनाया हूं सारा विश्लेषण देखे होंगे, परत दर परत सही होता चला जाता टाइम पे। ये भी मैं बता रहा हूं कि कांग्रेस, अखिलेश और नीतीश कुमार का एक गठबंधन होगा और साथ में जो जिस तरह से सामाजिक न्याय और जो आरक्षण के मुद्दे, जातिगत जनगणना का मुद्दा बहुत भयंकर तरीके से दो हज़ार चौबीस आते आते बिल्कुल परवान चढ़ेगा। ये चीज़ें पूरी तरह से साफ होती हुई नजर आ रही है और Akhilesh Yadav पूरी तरह से घेरते हुए नजर आ रहे हैं। Uttar Pradesh की जमीन इस बार Akhilesh Yadav के नाम होती हुई नजर आ रही है। जो जमीन पर माहौल धीरे धीरे परत दर परत स्वामी प्रसाद मौर्य और राष्ट्रीय कार्यकारिणी समाजवादी पार्टी के बनाने के बाद से माहौल बिल्कुल बदलता हुआ नजर आ रहा है। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।